आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which process is used for amplification और multiplication of DNA for fingerprinting? पूछा गया है कि कौन सा ऐसा प्रोसेस है जो कि amplification और मल्टीप्लिकेशन ऑफ डीएनए में यूज होता है। तो बेसिकली amplification या फिर multiplication का मतलब होता है कि यहाँ पे इंक्रीज करना नंबर्स ऑफ डीएनए को, और जैसे जैसे नंबर ऑफ डीएनए इंक्रीज होता है वैसे वैसे यहाँ पे जो fingerprinting के काम होते हैं, जैसे हम कह सकते हैं कि रिकॉग्निशन ऑफ, अ, कुछ भी हो सकता है, जैसे कि क्रिमिनल या फिर जो पैटर्निटी टेस्ट होता है, तो पैटर्निटी टेस्ट में भी ये काम आते हैं। तो उसके लिए एक स्मॉल सीक्वेंस को हमें बहुत लार्ज नंबर में मल्टीप्लाई करना होता है और इसके लिए जो प्रोसेस लगता है वो क्या हो जाता है हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो फर्स्ट प्रोसेस है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, और यही एक ऐसा प्रोसेस होता है जहाँ पे क्या किया जाता है कि एक स्मॉल फ्रैगमेंट ऑफ डीएनए को लिया जाता है और इस स्मॉल फ्रैगमेंट ऑफ डीएनए को बहुत ज़्यादा, अ, आरपीएम में क्या किया जाता है कि घुमाया जाता है, जिसके लिए इसके क्लोन्स जो हैं वो तैयार हो जाते हैं और इनका नंबर जो है ये बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। वहीं पॉलीमराइजेशन का बात करें तो पॉलीमराइजेशन जो है ये एक ऐसा सब्सटेंस होता है जहाँ पे, अ, नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स को इंक्रीज किया जाता है, लेकिन ये जो है ये स्पेसिफिकली डीएनए fingerprinting से रिलेटेड नहीं है। नेक्स्ट है जहाँ पे सदर्न ब्लॉटिंग बोला गया है और यहाँ पे स्पेसिफिक डीएनए को या फिर डीएनए सीक्वेंस को रिकॉग्नाइज किया जाता है। वहीं नॉर्दर्न ब्लॉटिंग जो होता है यहाँ पे स्पेसिफिक आरएनए सीक्वेंस को रिकॉग्नाइज किया जाता है। तो इसी वजह से हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो है वो according to the question correct हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।